बड़ा दुख होके मेरे को Congress पार्टी छोड़नी पड़ रही है, क्योंकि इस पार्टी में आज कदर नहीं है। इस पार्टी में तो मैं हैरान हो जाता हूँ, ऐसे ऐसे लोग शामिल कर दिए हैं जो चपरासी के लायक भी नहीं थे। अभी एक प्रवक्ता बनाया है, आप लोग उसको जानते ही होंगे, जिसको इंचार्ज बना दिया। बड़ी हैरानगी की बात है, खेड़ा है उसका नाम। वो क्या होता था? मुख्यमंत्री का पीए होता था शीला दीक्षित का। उसकी पार्टी की क्या कुर्बानी है मेरे को तो समझ नहीं आ रही। कई ऐसे जनरल सेक्रेटरी बन गए हैं जिनकी पार्टी में कोई बात ही नहीं है, कोई चीत ही नहीं है, कोई लोग पहचानते ही नहीं है। अभी मैं एक साल पहले नौ महीने हुए ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी गया, वहाँ पर क्या देखा आप हैरान हो जाओगे। एक जनरल सेक्रेटरी के कमरे में गया, वो चार छः लोगों को बैठा के खुद सिगरेट पी रहा है, खुद सिगरेट पी रहा है। कितनी, मैं नाम नहीं लूँगा, बहुत बड़ी हैरानगी हुई कि जहाँ पर दफ्तर में पूजा होती है वहाँ पर सिगरेट पी रहे। अभी क्या हुआ, अब तो वहाँ बंटवारा चल रहा है। अब बंटवारा कैसे चल रहा है, अभी राज्यसभा आपने देखा, दो कोटे, एक जयराम, कोई पार्टी में कुर्बानी नहीं, एक जो मिनोरिटी सेल का नाम मेरे ध्यान से उतर रहा है यूपी से, उसको राज्यसभा कहाँ भेज रहे हैं? महाराष्ट्र। वो किसका आदमी है? प्रियंका गांधी का। दूसरा मुकुल वासनिक किस, किसका है? sonia gandhi का। दो जो और चुने गए हैं वो Rahul Gandhi के। एक कौन है? हरियाणा से सुरजेवाला। मतलब जो लोग चुनाव हार हार के उनको पार्टी में इतना तवज्जो दे रहा है, उस पार्टी का क्या फायदा जहां बट रही है। वहां जो वर्कर, मैं तो जी ट्वेंटी थ्री वालों को भी कहूँगा कि इस पार्टी में आपको कुछ नहीं मिलना अब, चाहे वो गुलाम नबी आज़ाद हो, चाहे सुशील कुमार शिंदे हो, इन्होंने ना किसी को दूसरे को अध्यक्ष बनने देना है। ये भी लिख लो आज। जैसे पहले जितेंद्र प्रसाद जी खड़े हुए थे, सचिन पायलट खड़े, ओ सॉरी राजेश पायलट जी, क्या हुआ? अब पीसीसी प्रेसिडेंट सारे के सारे Rahul Gandhi अपने बना रहा है, ना कोई बायोडेटा देख रहा है कि किसकी पार्टी का कुर्बानी है, कुछ नहीं देखा जा रहा। आज क्या देखा जा रहा है कि उसके जो सेक्रेटरी हैं वो किसका नाम ले रहे हैं। जिस पार्टी में कुर्बानियां जिन्होंने दी, जिन्होंने गुलाम नबी आज़ाद जी ने आंध्रा में 40 की 40 सीटें लेके आए, उन्होंने इतनी मेहनत की, सुशील कुमार शिंदे जी ने कितनी मेहनत की, लेकिन आज उनको नज़रअंदाज किया जा रहा है। पीछे सुशील कुमार शिंदे जी ने कहा भी था कि हमसे कोई पूछा नहीं जा रहा आज की डेट में। तो उस पार्टी में क्या करना, रोना आ रहा है उस पार्टी का। मैं तो दोबारा जी ट्वेंटी तो कहूँगा कि आप लोग चुपचाप bhartiya janta party में शामिल हो जाओ और आपको सम्मान मिलेगा, ये मैं कहना चाहता हूँ। और आज जो हमारे narendra modi जी जो वो कमाल कर रहे हैं, जब से देश आज़ाद हुआ है आज तक आपने ऐसा प्रधानमंत्री जी नहीं देखा जिन्होंने आज तक एक छुट्टी नहीं की। परसों एक महिला को वहां पर गए 90 साल के, उनके पैर छुए। कितनी बड़ी बात है, एक प्रधानमंत्री आशीर्वाद ले रहा है और छोटी सी छोटी बात का ध्यान रख रहे हैं। और विकास की तो आप रफ्तार ही बन गई। आप देखो यूपी में कितना विकास, हरियाणा में कितना विकास, मुझे तो जाने का मौका मिलता है। क्यों उत्तराखंड में दोबारा आ गए, कहाँ गए वो सारे सर्वे? मैंने पहले दिन ही कह दिया था आपको, वहाँ की भी एक कहावत सुना देता हूँ। हम वहाँ पर उत्तराखंड में तराई में पिछले बार भी मैं इंचार्ज था, इस बार भी मैं वहीं पर था, देहरादून तराई के एरिए में। हमारा राजा आता है, हेलीकॉप्टर उतरता है, कम से कम नहीं तो वहाँ ex minister, member parliament, MLA सब वहाँ लाइन लगाकर खड़े हैं। दो दो घंटे हो गए। जब उतरता है तो आप मानोगे 4 मिनट में स्टेज पे पहुंच जाता है। फिर वहाँ का क्या तमाशा होता है, चिट दी जाती है कि आप 5 मिनट बोलोगे, आप 3 मिनट बोलोगे, आप 2 मिनट बोलोगे। पीसीसी प्रेसिडेंट बोल रहा है उसको रास्ते में ही जाके कि जल्दी करो, राजा साहब ने जाना है। अब मैं दूसरी कहावत आपको सुना देता हूँ। ये मैं बातें बिल्कुल सच्ची, मैं कभी झूठ भी नहीं बोलता। मैं इस पार्टी में भी जब शामिल हुआ हूँ तो मैं कोई लालच के नहीं आया। मेरे को हैरानगी है कि मेरे जैसा आदमी जिसने Rahul Gandhi की रैली 10,000 आदमियों की कराई इलेक्शन में, 2 दिन में जंगपुरा के क्षेत्र में, मैं डेढ़ साल से टाइम मांग रहा हूं और जो हमारी महारानी है उसका तो और ही कमाल है। वो कैप्टन पे तो आरोप लगा रही है कि आप निकले नहीं। अरे आप कौन सा तीन साल से निकले हो, मैं पूछना चाहता हूं, आप भी एक वर्कर से मिले हो? एक वर्कर से नहीं मिले, तीन साल हो गए हैं। मांगो टाइम, तबीयत खराब है या इसका नाम क्या मना कर दिया जाता है। अरे वो पार्टी क्या है। मैं तो Amit shah जी का धन्यवाद करता हूं। मैंने परसों सुबह फ़ोन किया, लिखवाया कि मैं आपसे मिलना चाहता हूं। उन्होंने सिरसा जी को कहा कि तरविंदर मारवाह जी को लेके आओ। और कल रात आप मानोगे जैसे परिवार के सदस्य से, मैं तो नया नया जुड़ा हूं, ऐसे आधा घंटा बैठ के बातचीत करते रहे। वो भी Congress थी कि सुबह दरबार लगते थे, आज वो Congress है किसी का पता ही नहीं है क्या करने वाले हो। शाम को पता लगता है चार सेक्रेटरी बना दिए, उससे अगले दिन पता लगता है जनरल सेक्रेटरी बना दिए। अभी अभी ताजी बात है, एक दिन अखबारों में आता है जय राम को प्रवक्ता बना दिया, दो दिन के बाद अखबार में आता है कि Pawan Khera को बना दिया। मतलब ये कहाँ का है। अब मैं एक और बात आपको बड़ी बताना चाहता हूँ। पीछे गर्मियों में, पिछले साल की बात बता रहा हूँ आपको, आप भी शायद वहाँ पर होंगे या कुछ प्रेस वाले होंगे कि नहीं। मतलब उस दिन गर्मी इतनी थी कि छियालीस या सैंतालीस डिग्री था पारा। मेरे को अध्यक्ष का फोन आया, चौधरी का, ये उस टाइम अध्यक्ष ताज़ा ताज़ा बना था। मेरे को फोन आता है, मरवाह साहब आप आ जाओ, राजा साहब और प्रियंका गांधी जी यूपी में जा रहे हैं, वहाँ कोई कांड हो गया था। दस बजे का टाइम है। हम चले गए पचास सौ लेके, क्योंकि कुछ क्षेत्र मेरा भी पड़ता था। तो मैंने कहा चलो, हम चले गए। आप मानोगे बिना पानी के चार घंटे हो गए हम लगातार वहाँ पर, कम से कम नहीं एक हज़ार कार्यकर्ता था और वहाँ ना कोई पानी की व्यवस्था थी, कुछ नहीं था, और गर्मी छियालीस डिग्री थी। ये पिछले साल की बात बता रहा हूँ। वो ये जो पुल है, जो नया जो निकलता है, ये डीएनडी वाला पुल, जो यहाँ से जाना था। बड़ी हैरानगी हुई उस दिन, तो मेरे को रोना आ गया कि किस पार्टी में हम।
गाड़ियां आई आठ दस, हॉर्न मारती आई, राजा साहब फोन पे लगा हुआ है, वर्कर चिल्ला रहे हैं और पुलिस वाले मतलब कि सायरन मार के गाड़ियां निकल गई। किसी को ये नहीं कहा कि बाय बाय कर दूं, फोन पे लगे रहे। अरे मैंने कहा हम चार घंटे हो गए, हमारे जैसे पागल आदमी यहाँ पर खड़े हैं और बड़ी हैरानगी की बात है, कोई ये छोटी मोटी बात नहीं है। मैं कह रहा हूँ मेरे को इतने चक्कर आ गए, फिर मैं एयर कंडीशन गाड़ी में जाके बैठा तो अपनी मतलब की, आप मानोगे ऐसा राजा मतलब किसी का पता ही नहीं। अरे एक बार शीशा खोल के बाय बाय तो कर दे, उसमें तो पैसे नहीं लगते हैं। हैं आप लोगों के साथ होता है कि नहीं कभी? तो फिर आप बताओ कि इसका क्या कहना है। मैं एक बार फिर आप प्रेस वालों का भी धन्यवाद करता हूं, खासकर प्रधानमंत्री narendra modi जी का धन्यवाद करता हूं कि आपने मेरे को पार्टी में शामिल किया। नड्डा साहब राष्ट्रीय अध्यक्ष जी का धन्यवाद करता हूं और साथ में ही Amit shah जी का धन्यवाद करता हूं जिन्होंने कल रात को हमें टाइम दिया। सिखों की कुछ बातें भी थी, जो समस्या थी उस पर भी चर्चा हुई। और साथ में मैं आज तावरे जी को एक बार फिर विश्वास दिलवाता हूं कि आपकी पार्टी के लिए खून भी देना पड़ेगा अपना और जान भी देनी पड़ेगी। मैं आपकी पार्टी के लिए हमेशा तैयार रहूंगा, तत्पर रहूंगा, ये मैं बताना चाहता हूं। और हमने narendra modi जी का और Amit shah जी का और नड्डा जी का और पूरी bhartiya janta party का और ख़ासकर मैं सिरसा जी जो मेरे छोटे भाई हैं इनका धन्यवाद करता हूं कि इन्होंने प्रेरणा दे के Amit shah जी से मिलवाया और मैं आज bhartiya janta party का सदस्य बना हूं। और मैं बीच बीच में आपको सारी कहावत सुनाता रहूंगा। अभी समय।
अपने बीच bhartiya janta party के राष्ट्रीय महामंत्री, पूर्व मंत्री माननीय विनोद तावरे जी आपको संबोधित करेंगे। बगल में पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री प्रेम शुक्ला जी हैं और पार्टी के वरिष्ठ नेता मनिंदरजीत सिंह सिरसा जी हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में निरंतर उनकी विकास यात्रा में देश के वरिष्ठ नेतागण पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। उसी क्रम में मैं आग्रह करूंगा अखिल भारतीय Congress कमेटी के वरिष्ठ नेता Tarvinder Singh Marwah जी को माननीय विनोद तावरे जी पार्टी की सदस्यता ग्रहण कराएं, सदस्यता पत्र दें और पुनः आपका संबोधन होगा।
बुके उनको दे दीजिए, बुके आप दे दीजिए। हाँ, बीच में।
आइए आइए प्रेम जी, thank you, बैठिए।
मेरा विनम्र निवेदन है माननीय विनोद तावड़े जी से कि आपको संबोधित करें।
नमस्कार। पार्टी कार्यालय से मैसेज जाने पर मुझे एक तो अच्छा लगा कि आप लोग मुझे हरियाणा का ज़्यादा मानते हैं। काफ़ी चर्चा हरियाणा को लेके आपने की, मतलब मैं हरियाणा के नाते रजिस्टर तो हो गया हूँ, इसका अपने आप में एक आनंद पक्का ले रहा हूँ। लेकिन जब मंत्री था तब हरियाणा का प्रभारी था, अभी महामंत्री हूँ, इसलिए हरियाणा के अलावा बाकी प्रदेश के भी कुछ न कुछ दायित्व पार्टी के आते हैं। और उसी दायित्व में आज Tarvinder Singh Marwah जी, जो तीन बार दिल्ली से विधायक रहे हैं, पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी भी रहे हैं, यूथ कांग्रेस के महासचिव रहे, दिल्ली प्रदेश कांग्रेस के वाइस प्रेसिडेंट रहे, मौजूदा दिल्ली Sikh गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी के अभी मेंबर हैं, केंद्रीय गृह सेवा सभा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं और 98 से 1998 से 2013 तक दिल्ली विधानसभा के सदस्य भी रहे। ऐसे एक सीनियर राजनीतिक नेता आज bhartiya janta party में उन्होंने प्रवेश किया है। मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष जगत प्रकाश नड्डा जी की ओर से, दिल्ली के हमारे सभी कार्यकर्ताओं की ओर से तरविंदर जी का बहुत-बहुत पार्टी में स्वागत करता हूं और उनकी क्षमता के अनुसार पार्टी तो उनको दायित्व देगी ही, लेकिन पार्टी में वो जिस विचार से आए हैं, मुझे लगता है कि आम व्यक्ति की सेवा करने के लिए पार्टी को उन लोगों तक पहुंचाने में तरविंदर जी कामयाब रहेंगे, पार्टी को मजबूत करेंगे और पार्टी के द्वारा जनता के लिए जो करना आदरणीय प्रधानमंत्री मोदी जी को अपेक्षित है वो करने में वो कामयाब रहेंगे। यही मैं उनको शुभकामनाएं देता हूं और तरविंदर जी को अनुरोध करता हूं कि वो अपना मनोगत व्यक्त करें।
सबसे पहले तो मैं प्रधानमंत्री जी narendra modi जी का, नड्डा साहब जो हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, और Amit shah जी का, और साथ ही विनोद तावड़े जी जो कि राष्ट्रीय महासचिव हैं, शुक्ला जी, और साथ ही मेरे छोटे भाई सिरसा जी, जिनकी प्रेरणा से और उन्होंने काफ़ी दिनों से कह रहे थे, तो मैं सभी का धन्यवाद करता हूं कि आपने मेरे को इस पार्टी में शामिल किया। इसके लिए मैं आप सबका आभारी हूं और धन्यवाद करता हूं। मैं bhartiya janta party में आज शामिल हुआ हूं और मैं आप लोगों को, तावरे जी को विश्वास दिलवाता हूं कि जब तक मेरे प्राण हैं मैं आपकी पार्टी की सेवा करता रहूंगा, बिना पद के लालच के। मैं अपनी भावना से आया हूं, क्योंकि मेरे को पिछले चुनाव में भी Amit shah जी ने कहा कि आप bhartiya janta party से एमएलए लड़ लो, लेकिन उस पार्टी की निष्ठा दिखाते हुए मैंने हामी नहीं भरी। लेकिन आज सवाल जो उठ रहा है, मेरे को बड़ा दुख से कहना पड़ रहा है कि मैंने इस पार्टी के लिए क्या नहीं किया। अपना सारा जीवन Congress पार्टी के लगा दिया, अपनी जवानी लगा दी। मैं डीएवी कॉलेज में प्रेसिडेंट, एग्जीक्यूटिव काउंसलर भी रहा, एनएसयूआई में भी मैं ऑल इंडिया में 1977 में ज्वाइंट सेक्रेटरी भी रहा। लेकिन इस पार्टी में की कमी है तो फिर मत कहना।
अभी बस आज के लिए पर्याप्त।
जय हिंद, जय भारत माता की। अब
अब, अब, अब बड़ी कॉपी हो गई,
खड़ा हो जाइए,
खड़े हो जाए, आओ
दे दिया वापस।
आप कर लो ना। हाँ जी, तावरे जी, आपसे तो बगैर गति क्या दी।
Thank you.
चला जाइए। बहुत बहुत धन्यवाद भाई।